नमस्कार, Chanakya ias academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। संपादकीय से संबंधित इस वीडियो की शुरुआत करते हैं कल पूछे गए प्रश्न के साथ। प्रश्न है कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद 111 निम्न में से किससे संबंधित है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, यानी कि विधेयक पर राष्ट्रपति के अनुमोदन देने की शक्ति। चलिए अब हम शुरुआत करते हैं अपने संपादकीय की। ये रहा आज का पहला संपादकीय जिसका शीर्षक है cooperative hospitals a good idea. इसे लिया गया है फाइनेंशियल एक्सप्रेस से और यह संपादकीय gs paper 2 में शामिल विषय स्वास्थ्य, शिक्षा, मानव संसाधनों से संबंधित सामाजिक क्षेत्र, सेवाओं के विकास और प्रबंधन से संबंधित विषय के दृष्टिकोण से अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। इस संपादकीय पर विस्तार पूर्वक चर्चा करते हैं, लेकिन उससे पूर्व यह प्रश्न आपके लिए। प्रश्न है कि आयुष्मान सहकार योजना निम्न में से किस मंत्रालय से संबंधित है? चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय, ऑप्शन बी कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, ऑप्शन सी ए और बी दोनों, और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो कमेंट सेक्शन में आप यह बताइएगा कि इसका सही जवाब क्या है। अब हम बढ़ते हैं अपने संपादकीय की ओर और देखते हैं विस्तार के साथ कि पहला संपादकीय आखिर किस विषय वस्तु पर ध्यान आकर्षित करना चाहता है। तो जो पहला संपादकीय है उसका आधार है आयुष्मान सहकार योजना, और इस आयुष्मान सहकार योजना को प्रारंभ किया गया है कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय के अंतर्गत राष्ट्रीय सहकारी विकास निगम के द्वारा। राष्ट्रीय सहकारी विकास निगम एक स्वायत्त विकास वित्त संस्थान है। आखिर आयुष्मान सहकार योजना है क्या? तो इसके लिए कुछ प्रमुख बिंदुओं पर हम चर्चा करते हैं। जैसे पहला बिंदु कि इस आयुष्मान सहकार योजना के अंतर्गत स्वास्थ्य सुविधाओं की स्थापना के लिए सहकारी समितियों को दस हजार करोड़ रुपए ऋण देने की बात कही गई है, और यह ऋण दी जाएगी किसके द्वारा? राष्ट्रीय सहकारी विकास निगम के द्वारा। और इस ऋण को जो सहकारी समिति प्राप्त करेंगे तो उसका उपयोग किस प्रकार से किया जाएगा? तो इसके अंतर्गत स्वास्थ्य प्रणालियों का विकास किया जाएगा, जिसमें अस्पतालों का निर्माण एवं मरम्मत, आधुनिकीकरण, नवीनीकरण और अस्पताल का विस्तार शामिल है। वहीं इसके अंतर्गत स्वास्थ्य शिक्षा को भी शामिल किया जाएगा। इसके अलावा महिला के बहुमत वाली जो सहकारी समितियां हैं उन्हें जो ऋण मिलेगा उस पर एक प्रतिशत ब्याज राहत का प्रावधान इस आयुष्मान सहकार योजना में शामिल किया गया है।
मुख्य रूप से यह आयुष्मान सहकार योजना केरल मॉडल पर आधारित है। केरल में 30 सहकारी अस्पताल है, जिसमें से एक सहकारी अस्पताल अबू धाबी दुबई में अपनी सेवा दे रहा है। अब हम भारत में जो स्वास्थ्य की स्थिति है उस पर एक नजर डालते हैं। तो देश में कुल होने वाले स्वास्थ्य खर्च में केंद्र और राज्य का हिस्सा मात्र एक तिहाई है। वहीं अगर हम सार्वजनिक स्वास्थ्य पर खर्च की बात करें तो यह जीडीपी का महज 1.29% है। वहीं अगर हम इसकी तुलना Organisation of Economic Cooperation and Development में शामिल देशों से करें तो यह काफी कम है, क्योंकि वहां पर सार्वजनिक स्वास्थ्य पर जो खर्च किया जाता है वह कितना है, 9% ऑफ जीडीपी। वहीं अगर हम स्वास्थ्य कर्मियों की संख्या की बात करें भारत के संदर्भ में तो देखें क्या स्थिति है कि प्रति हजार आबादी पर यहां डॉक्टरों की उपलब्धता कितनी है, 0.6 डॉक्टर। वहीं प्रत्येक डॉक्टर पर नर्स की उपलब्धता कितनी है, 2.2 नर्स। और अगर इस आंकड़ों की तुलना हम डब्ल्यू एच ओ मानक से करें तो देखें कितना कम है, क्योंकि डब्ल्यू एच ओ मानक के अनुसार प्रति हजार आबादी पर एक डॉक्टर का होना आवश्यक है और प्रति डॉक्टर पर 3 नर्सों का होना आवश्यक है। वहीं देश में अगर हम बात करें तो जहां केरल जैसे राज्य हैं, वहीं बिहार जैसे राज्य भी मौजूद हैं जहां पर स्वास्थ्य प्रणाली की स्थिति अत्यंत ही दयनीय है, क्योंकि बिहार में अगर हम डॉक्टर और मरीज के अनुपात की बात करें तो यहां पर प्रति हजार आबादी पर 0.26 डॉक्टर की उपलब्धता है। वहीं बिहार में अगर सरकार संचालित स्वास्थ्य सुविधाओं की बात करें तो लगभग 10,000 की आबादी पर एक स्वास्थ्य सुविधा मौजूद है। मतलब औसतन, औसतन लगभग 10,000 की आबादी पर एक स्वास्थ्य सुविधा मौजूद है। वहीं अगर देश के स्तर पर हम बात करें तो औसतन लगभग 7,000 आबादी पर एक स्वास्थ्य सुविधा मौजूद है। 2019 ईस्वी में मार्च के महीने तक ग्रामीण क्षेत्रों में 18,000 विशेषज्ञों की कमी देखी गई थी और कोविड 19 महामारी के इलाज के दौरान डॉक्टरों और चिकित्सा विशेषज्ञों की कमी बड़े पैमाने पर खली है। वहीं 2011 ईस्वी में रेड्डी समिति ने योजना आयोग को अनुशंसाएं दी थी और वो अनुशंसाएं क्या थी, जरा उस पर गौर कीजिए। अनुशंसा यह थी कि स्वास्थ्य सेवा की कमी वाले राज्यों में नर्सिंग स्कूलों को खोला जाए, उसके अलावा मेडिकल कॉलेज को जिला अस्पतालों से जोड़ा जाए और ग्रामीण क्षेत्रों में जो चिकित्सकों की कमी है तो वहां पर चिकित्सकों की पूर्ति या सप्लाई को बढ़ाई जाए, मतलब उनकी उपलब्धता वहां पर ज्यादा से ज्यादा हो, इसकी व्यवस्था की जानी चाहिए।
तो निष्कर्ष रूप में हम यहां पर यह कह सकते हैं कि देश में बुनियादी स्वास्थ्य तक अगर सार्वभौमिक पहुंच को बढ़ाना है और इस लक्ष्य को प्राप्त करना है तो आयुष्मान सहकार योजना के अंतर्गत जो प्रावधान है उन प्रावधानों पर गंभीरतापूर्वक कार्य किया जाए, क्योंकि अगर कार्य किया जाता है तो इसका लाभ मिलेगा और लाभ किस संदर्भ में मिलेगा तो ग्रामीण क्षेत्र में स्वास्थ्य अवसंरचना में मजबूती आएगी। और यह कार्य इसलिए भी आसान होगा क्योंकि ग्रामीण क्षेत्रों में सहकारी समितियों की उपस्थिति अच्छी खासी संख्या में है। अतः हम कह सकते हैं कि ग्रामीण क्षेत्रों में सहकारी समितियों की अच्छी खासी उपस्थिति ग्रामीण क्षेत्रों में स्वास्थ्य सुविधाओं को व्यापक स्तर पर पुनर्जीवित करने में सफल हो पाएंगी। इस प्रकार इस संपादकीय में हमने यह देखा कि आयुष्मान सहकार योजना क्या है और भारत में स्वास्थ्य स्थिति कैसी है। चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने दूसरे संपादकीय की ओर, जिसका शीर्षक है सुनर बेटर। इसे लिया गया है द हिंदू न्यूज़पेपर से और यह संपादकीय gs paper थर्ड में शामिल विषय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी में भारतीयों की उपलब्धियां, देशज रूप से प्रौद्योगिकी का विकास और नई प्रौद्योगिकी का विकास के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। इस संपादकीय पर विस्तार पूर्वक चर्चा करने से पूर्व एक प्रश्न जो आपकी स्क्रीन पर उपलब्ध है। प्रश्न है कि कोविरैप आरटीपीसीआर से अलग है क्योंकि इसमें कोविड जांच में पहला सैंपल से वायरल आरएनए को अलग किया जाता है, दूसरा डीएनए एम्पलीफिकेशन किया जाता है। उपर्युक्त में से सही कथन है। ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल दूसरा, ऑप्शन सी पहला और दूसरा, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो कमेंट सेक्शन में आपके जवाब का इंतजार रहेगा। चलिए बढ़ते हैं अपने दूसरे संपादकीय की ओर, जिसका आधार है आईसीएमआर द्वारा देश में विकसित कोविड किट को अनुमति देना। और यह जो नया कोविड किट है, जिसमें कि पहला किट जिसका नाम है कोवी रैप किट, इसको विकसित किया गया है आईआईटी खड़गपुर के द्वारा और इसमें नेजल स्वैब की जांच की जाती है, उसके नमूने लिए जाते हैं कोविड वायरस की पहचान के लिए और जो परिणाम मिलता है वह परिणाम एक घंटे में उपलब्ध हो जाता है। और यह जो किट है यह पोर्टेबल है, इसे कहीं भी ले जाया जा सकता है। और इसके जांच से संबंधित जो तकनीकी विशेषज्ञता की बात करें तो उसके लिए बहुत बड़े स्तर पर प्रशिक्षण लेने की आवश्यकता नहीं है। मतलब ये कि मॉलिक्यूलर बायोलॉजिस्ट होने की जरूरत नहीं है। कम प्रशिक्षित व्यक्ति भी कोविरैप किट की मदद से कोरोना वायरस की जांच कर सकते हैं। वहीं अगर हम कोविरैप किट की तुलना आरटीपीसीआर से करें तो मूल्य के आधार पर अगर हम देखें तो आरटीपीसीआर का मूल्य कितना होता है? 25 लाख रुपए तक। वहीं कोविरैप किट का मूल्य कितना है? 5000 रुपए।
अगर हम जांच मूल्य की बात करें तो उसमें देखें कितना देना पड़ता है व्यक्तिगत रूप से, तो हमें यह पता है कि आरटीपीसीआर के अंतर्गत पहले जहां पैंतालीस सौ रुपए देने पड़ते थे, वहीं अब यह कम होकर पच्चीस सौ रुपए तक आया है। जबकि कोविरैप के अंतर्गत अगर कोई व्यक्ति कोरोना वायरस से संबंधित अगर जांच कराता है तो उसे कितना देना पड़ता है प्रति व्यक्ति पांच सौ रुपए। वहीं जांच जो की जाती है नमूना लेने के बाद जो समय लगता है जांच परिणाम आने में, तो उसमें देखें कितना लगता है। आरटीपीसीआर के अंतर्गत तीन से चार घंटे में परिणाम स्पष्ट किया जाता है। वहीं कोविरैप के अंतर्गत कितना, एक घंटे का समय लगता है। तो यह बात है पहले किट की, कोविरैप किट की। वहीं दूसरा किट जो फेलुडा किट है, इसे विकसित किया गया है institute of genomics and integrated biology. यह कहां पर स्थित है? दिल्ली में स्थित है। और इसमें भी नाक से नमूने लिए जाते हैं, स्वाब लिया जाता है, उसकी जांच की जाती है। और जांच करने के लिए जो तकनीक है वह जीन एडिटिंग की तकनीक है। और इस तकनीक की मदद से सार्स सीओवी टू वायरस की पहचान की जाती है और यही वायरस कारण है कोरोना महामारी का। और इसमें भी जो परिणाम मिलते हैं वह एक घंटे के अंतर्गत परिणाम मिल जाते हैं। और आईसीएमआर ने अपनी एडवाइजरी में यह बात कही है कि फेलुडा किट से टेस्ट के बाद आरटीपीसीआर की आवश्यकता नहीं है। मतलब यह कि इसमें चाहे टेस्ट पॉजिटिव आए चाहे वो निगेटिव आए कोरोना वायरस का, तो फिर उसके बाद दोबारा उसे कंफर्म करने के लिए आरटीपीसीआर की जांच की आवश्यकता नहीं है। अब यहां पर यह कि दोनों किट की जांच पद्धति के जो परिणाम हैं, उन परिणामों की अगर हम तुलना रैपिड एंटीजन टेस्ट से करें तो इनके परिणाम ज्यादा सही है, क्योंकि रैपिड एंटीजन टेस्ट की सेंसिटिविटी अत्यंत ही निम्न है। आखिर ये सेंसिटिविटी निम्न होने का मतलब क्या है, मतलब लो सेंसिटिविटी का मतलब क्या है? इसका अर्थ है कि कोरोना संक्रमण का जो लक्षण व्यक्ति में दिखता भी है तो जो रैपिड एंटीजन टेस्ट है उसमें जो जांच के परिणाम आते हैं वो कभी-कभी तो नकारात्मक आ जाते हैं। और ऐसे व्यक्ति जो कोरोना वायरस से संक्रमित तो हैं लेकिन उसमें लक्षण नहीं दिख रहे हैं, जिसे हम कहते हैं एसिम्प्टोमेटिक, तो ऐसे व्यक्तियों के जांच के परिणाम हमेशा से नकारात्मक ही रहते हैं। अब यहां पर यह कि रैपिड एंटीजन टेस्ट के जो लो सेंसिटिविटी है, आखिर उसका कारण क्या है? उसका कारण यह है कि जो स्वाब सैंपल लिया जाता है तो उसमें वायरल आरएनए को अलग नहीं किया जाता है रैपिड एंटीजन टेस्ट के अंतर्गत। उसके अलावा जो डीएनए एम्प्लीफिकेशन करने की बात होती है तो डीएनए एम्प्लीफिकेशन भी आरएटी यानी कि रैपिड एंटीजन टेस्ट के अंतर्गत नहीं किया जाता है। आखिर डीएनए एम्प्लीफिकेशन है क्या? तो इसके अंतर्गत जीन का जो सीक्वेंस होता है उसकी कई कॉपियां बनाई जाती है, तो डीएनए एम्प्लीफिकेशन नहीं होता है रैपिड एंटीजन टेस्ट के अंतर्गत। और जो स्वाब का सैंपल लिया जाता है उसमें भी वायरल आरएनए को अलग नहीं किया जाता है। जबकि ये जो दोनों किट हैं दोनों किट तो मतलब जैसे हमने बात की अभी कोविरैप की, फेलुडा की, तो इसमें इन दोनों प्रक्रियाओं का अनुपालन किया जाता है। मतलब कि जो सैंपल लिया जाता है उसमें वायरल आरएनए को अलग किया जाता है, उसके अलावा डीएनए एम्प्लीफिकेशन भी किया जाता है। परंतु यहां यह बात ध्यान रखने की है कि दोनों जो किट हैं उसमें इस तरह के दोनों जांच करने के लिए, मतलब वायरल आरएनए को स्वाब सैंपल से अलग करने के लिए और डीएनए एम्प्लीफिकेशन करने के लिए क्या करना होगा, लेबोरेटरी की आवश्यकता पड़ती है। तो यही कारण है कि अभी भी ग्रामीण क्षेत्रों में जो रैपिड एंटीजन टेस्ट है उस पर निर्भरता बनी रहेगी। हाँ, भविष्य में यह संभावना है कि जांच के तरीके बदलेंगे, और तरीके किस प्रकार बदलेंगे, तरीके इस स्तर तक बदल सकते हैं कि जो स्वाब सैंपल लिया जाएगा तो वहां पर स्वाब सैंपल की अब आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी। किसकी आवश्यकता पड़ेगी, सैलिवा की आवश्यकता पड़ेगी, और वायरल आरएनए को भी अलग करने की आवश्यकता नहीं होगी। तो जब जांच इस स्तर पर पहुंच जाएगा तो वहां पर रैपिड एंटीजन टेस्ट की प्रासंगिकता अत्यंत ही कम हो जाएगी। अब देखें वर्तमान क्या है कि वर्तमान में अनियंत्रित आवागमन है, मतलब किसी प्रकार का कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, त्योहार का मौसम है, आर्थिक क्रियाकलाप में पहले की तुलना में तेजी दिख रही है और शीत ऋतु का आगमन हो चुका है। तो इस समय में या ऐसी परिस्थिति में यह आवश्यक है कि कोविड जांच से संबंधित एक ऐसी प्रक्रिया हो, एक ऐसा किट हो जो ना केवल त्वरित परिणाम दे सके बल्कि जो परिणाम दे उसमें शुद्धता भी उच्च हो, उसके अलावा उसकी लागत भी कम हो। तो ये जो उद्देश्य है, जिन उद्देश्यों की अभी हमने बात की, तो इन उद्देश्यों को प्राप्त करने में कोविरैप और फेलुडा ये काफी मददगार सिद्ध हो सकते हैं राज्यों के। इस प्रकार इस संपादकीय में हमने यह देखा कि कोविड जांच से संबंधित नए उपकरण कौन-कौन से हैं और उनकी क्या-क्या विशेषताएं हैं। इसके साथ ही इस वीडियो को यही विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.